दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। आज है 14 दिसंबर और सुबह सुबह आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन न्यूज आई है। जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि आज से आपका bihar STET का फॉर्म फिलअप करना शुरू होगा, तो आपको जो है उसकी पूरी नोटिफिकेशन, पूरी डिटेल भी आ गई है, कौन-कौन भर सकते हैं, किनको मौका मिला है, किस-किस विषय में है और पूरी जानकारी आ गई है। तो क्या भी परिवर्तन है हर चीज आप यहाँ पर देख लेंगे और उसके साथ-साथ आप सभी लोग आज से फॉर्म भरना भी शुरू कर देंगे। कैसे भर सकते हैं वो सब मैं आपको बता दूंगा। क्विकली आप लोग देख लीजिए और ये पूरी नोटिफिकेशन जो है आप लोग बढ़िया से देख लीजिए। मैं आपको लास्ट में बता भी दूंगा, आपको मैं टेलीग्राम में भी शेयर कर दूंगा ताकि आप भी इसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, यहाँ पर क्या है, सबसे पहले देखिए कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2024 के आयोजन हेतु उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु आवेदन पत्र भरे जाने के संबंध में क्विक बात, मैं मोटी मोटी बात आपको जो जो इंपॉर्टेंट है हर बात यहां पर आपको बता देता हूं। तो आपका जो प्रश्न पत्र होगा वो पिछली बार की तरह ही होगा, जो आपका सितंबर में एग्जाम हुआ था ठीक उसी प्रकार से बहुविकल्पीय होगा। प्रश्न जो है आपका एक अंक का होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और जो पेपर वन होगा वो नाइन टेन के लिए होगा और पेपर टू होगा वो इलेवन ट्वेल्व के लिए होगा। नाइन टेन में जो भी लोग बेसिक में आपको बता देता हूं ग्रेजुएशन किए हैं और बीएड किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, और जो इलेवन ट्वेल्थ वाले में है उसमें post graduation plus BEd apply कर सकते हैं। ये एक आपका एंट्री लेवल एग्जाम है, क्वालिफाइंग एग्जाम है, जिसको करने के बाद आप जो बीपीएससी शिक्षक भर्ती होती है, बीपीएससी टीआरई जिसको बोलते हैं, उसमें आप अप्लीकेबल होते हैं हाई स्कूल में नाइन टेन और इलेवन ट्वेल्व में रिस्पेक्टिवली। अगली जो बीपीएससी शिक्षक भर्ती है वो आपको होगी फिर से अगस्त में, है ना, तो जो अभी चल भी रही है, तो उसमें आप अप्लीकेबल होने के लिए ये एग्जाम है और बहुत बढ़िया मौका रहता है, क्योंकि इसमें आप देखिए पिछली बार कहा गया था कि हम उन्हीं सब विषय में STET करवाएंगे जिसमें वैकेंसीज आने वाली है। तो आप यहां पर देख लीजिए, अगर मैं नाइन टेन की बात करता हूं तो इसमें आपको देख लीजिए हिंदी, उर्दू, बांग्ला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, इन सब में STET फिर से हो रहा है। उसके साथ साथ शारीरिक शिक्षा में भी हो रहा है और संगीत में भी हो रहा है, ललित कला में भी हो रहा है, नृत्य में भी हो रहा है। तो इसका मतलब यह है कि ये सारी STET होने के बाद इन सब में आपको जो है आगे वैकेंसीज में आपको बैठने का मौका मिलेगा। तो जैसा मैंने आपको कहा कि बेसिक आपका ग्रेजुएशन है 50% मार्क्स से, है ना, तो आपका साथ में जो है आपका बीएड है तो आप अप्लीकेबल हैं इसके अंतर्गत नाइन टेन में। अगर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन भी है और उसमें 50% मार्क्स है तो उस बेसिस पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते कि आपका बीएड हो। और उसके साथ साथ आपका जो चार वर्ष का बीए एड या बीएससी एड है वो भी अप्लीकेबल है इसमें, ठीक है। ये आपका हो गया हिंदी, उर्दू, बांग्ला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के लिए। शारीरिक शिक्षा के लिए अगर आप देखते हैं तो 50% अंकों के साथ आपको शारीरिक शिक्षा में स्नातक की उपाधि है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या उसके समतुल्य जो भी है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको बीएड नहीं बोला है। संगीत की अगर हम बात करते हैं तो मिनिमम 50% अंकों के साथ आपको यहाँ पर जो है किसी भी मान्यता प्राप्त स्थान से स्नातक की उपाधि आपको संगीत शिक्षा में अगर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ललित कला की बात करते हैं तो 50 परसेंट अंकों के साथ आपको जो है, जो मान्यता प्राप्त बोर्ड है वहां से ललित कला विषय में आपको स्नातक की उपाधि होनी आवश्यक है। वैसे नृत्य में भी आपका सेम है। अब यहां पर आप देखिए एक विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए भी यहाँ पे निकली है, तो उसमें यहाँ पर दिया गया है कि न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि आपका है, है ना। एवं आपको एक और चीज दिया गया है कि भारतीय पुनर्वास परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से विशेष शिक्षा में बीएड आपका है, समझ गए, तो ये आपका मान्य होगा। तो बेसिकली जो स्पेशल एजुकेशन है उसके लिए भी आपको वैकेंसीज निकलती है। अभी भी बीएसएस जो है स्टेट की वैकेंसी निकली है, तो ये आपका विशेष विद्यालय अध्यापक में आपका यहाँ पर देख लीजिए 50 परसेंट अंकों के साथ आपका स्नातक उपाधि है, या आपको जो है यहाँ पर साथ में आपको बीएड भी है स्पेशल एजुकेशन से, ध्यान रखिएगा, तब आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सब है इसका। और अगर आप बात करते हैं इसके अंतर्गत, तो यहाँ पर नोट में दिया गया है कि अभ्यर्थी अपने स्नातक में पठित विषय के अनुसार किसी भी एक विषय या विषय समूह का चयन कर सकते हैं। विषय पर मैं अभी आपको आता हूं। विषय समूह की बात अगर करते हैं, गलती मत करिएगा, ध्यान से मेरी बात सुन लीजिए। आपका अगर विषय है गणित के साथ भौतिकी, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, रसायन विज्ञान, सांख्यिकी, इनमें से कोई दो विषय अगर आपका स्नातक स्तर पर पठित है या इंजीनियरिंग से स्नातक है जिसमें गणित की विशेषज्ञता है, तो यहां पर आप गणित की श्रेणी में आएंगे, विज्ञान में नहीं आएंगे। मैं फिर से बोल रहा हूं, आपका मैथ के साथ फिजिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, केमिस्ट्री है, है ना, या सांख्यिकी है, इनमें से अगर कोई भी दो विषय स्नातक स्तर पर आप पठित है, इंजीनियरिंग से स्नातक या गणित की विशेषज्ञता है, या यहां पर कहा जा रहा है कि स्नातक स्तर पर कंप्यूटर साइंस में जो बीसीए है उसकी भी योग्यता को शामिल किया जा रहा है, तो इन सभी केसेस में आप जो है गणित विषय से अप्लाई करेंगे। आप विज्ञान से कब अप्लाई करेंगे, ये गलती पिछली बार बहुत लोग किए थे। विज्ञान से आप तब अप्लाई करेंगे जब आपका स्नातक स्तर पर जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान और रसायन शास्त्र ये पठित हो, तब आप विज्ञान विषय से अप्लाई करेंगे। या अथवा इसके साथ है कि इंजीनियरिंग से अगर आपने स्नातक किया है जिसमें विज्ञान की विशेषज्ञता है और तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है बायोटेक्नोलॉजी को भी या माइक्रोबायोलॉजी को भी इसमें जोड़ा गया है। सामाजिक विज्ञान की बात करते हैं, अभी मैं नाइन टेन के लिए आपको पूरा बता रहा हूं। सामाजिक विज्ञान की बात करते हैं तो स्नातक स्तर पर सहायक विषय या प्रतिष्ठा विषय के अंतर्गत आपका इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इन चार में से अगर आपका कोई दो विषय उत्तीर्ण है जिसमें कि अनिवार्य रूप से हिस्ट्री या ज्योग्राफी आपका एक विषय हो, तभी आप सामाजिक विज्ञान में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखिए भाषा का, तो भाषा में क्लियर है कि आपका भाषा से जो संबंधित विषय है उसमें स्नातक स्तर पर आपका प्रतिष्ठा हो या सब्सिडरी हो तो आप भाषा से अप्लाई कर सकते हैं।
ओके, उसके बाद अगर आप इलेवन ट्वेल्व का देखते हैं तो इसमें आपका जो विषय है हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी, संस्कृत, बांग्ला, मैथिली, मगही, अरबी, फारसी, भोजपुरी, पाली, प्राकृत, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, जंतु विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। इतने के लिए अगर आप देखिएगा तो इन सब का के लिए आपको जो एलिजिबिलिटी चाहिए 50 परसेंट अंकों के साथ आपका पोस्ट ग्रेजुएशन है ना, और साथ में आपका बीएड, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पर आपका वही है कि आपका जो है बीएड एमएड जो आपके होते हैं न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ अथवा उसके समकक्ष ग्रेड के साथ जो आपका निर्दिष्ट विषय में स्नातकोत्तर यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन और जो तीन साल का बीएड एमएड होता है वो भी इसमें अप्लीकेबल है। समझ गए। वाणिज्य विषय की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको वाणिज्य विषय में कम से कम 50 परसेंट अंकों के साथ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपको ग्रेजुएशन चाहिए और साथ में आपको सामान्य विषय के लिए निर्धारित प्रशैक्षणिक अर्हता चाहिए। ये वाणिज्य के लिए हो गया। कंप्यूटर साइंस की बात करते हैं तो कंप्यूटर साइंस में 50 परसेंट अंकों के साथ आपको जो है है ना, विशेष समूह में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपको उपाधि यहाँ पर मिलना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ आप यहाँ पर देख लीजिए लिखा हुआ है D O E A C C से स्तर ए एवं किसी विषय में स्नातकोत्तर की उपाधि आपको है तो आपको यहाँ पर होना, वो होना चाहिए। या किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एनसी क्या, क्या कहते हैं ए आई ए आई सी टी से जो अप्रूवल होता है उससे मान्यता प्राप्त संस्थान से आपको किसी भी स्ट्रीम में बीए, बीई या बीटेक की उपाधि है और कंप्यूटर में पोस्ट ग्रेजुएट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब समहाउ कंप्यूटर साइंस आपके विषय में अगर है, अगर आप किसी जैसे कि मान लीजिए आप मैकेनिकल से भी हैं लेकिन आपको अगर साथ में कंप्यूटर में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलग अलग पोर्शन है, आप जाके इसको डिटेल में देख सकते हैं। पीडीएफ में दे दूंगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप में। मेरा टेलीग्राम है at the rate C D P by Deepak sir, ये आईडी है, सर्च कर लीजिएगा, उसमें मैं टेलीग्राम में ये पीडीएफ दे दूंगा। उसके बाद देखिए कंप्यूटर विषय विज्ञान के लिए अभ्यर्थियों के लिए बीएड की अनिवार्यता नहीं है, ठीक है। उसके बाद कृषि है, कृषि में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, उसकी भी आपका न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ जो अपना विषय समूह है उसमें स्नातक है वो आपको कर लेना है। उसका, उसके साथ साथ आपका देखिए एग्रीकल्चर के साथ साथ आपका संगीत विषय भी है, इसमें भी है 50 परसेंट अंकों के साथ आपका जो है संगीत से स्नातकोत्तर की उपाधि है, है ना, या उसके समकक्ष अर्हता है, ये आपको दिया हुआ है। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अगर आप देखते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन में तो फिजिक्स के लिए तब आप अप्लाई करेंगे जब आपका फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स आपके कॉम्बिनेशन में है, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे सब्जेक्ट है। केमिस्ट्री में तब आप अप्लाई कर सकते हैं जब आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में केमिस्ट्री, और जो है बायोकेमिस्ट्री आपके सब्जेक्ट में है। इकोनॉमिक्स में आप तब अप्लाई कर सकते हैं जब आपका जो कॉम्बिनेशन है वो economics, applied economics, business economics का है। कॉमर्स के लिए तब अप्लाई कर सकते हैं जब master degree in commerce, however holder of degree of MCom in applied business या economics shall not be eligible. MCom अगर आप हैं अप्लाइड या बिजनेस इकोनॉमिक्स में तो एलिजिबल नहीं है, मास्टर डिग्री इन कॉमर्स है तो आपका अप्लाई मतलब आप एलिजिबल है। बॉटनी या जूलॉजी में कह रहा है कि botany, zoology, life science, bio science, genetics, microbiology, biotechnology, molecular biology, plant psychology, ये सब अगर आपका है तो आप बॉटनी जूलॉजी से अप्लाई कर सकते हैं। मैथ में आपका मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स से तो अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम कैसा होगा? एग्जाम आपका डेढ़ सौ नंबर का होगा, जिसमें सौ नंबर का आपका मेन पेपर होगा, पचास नंबर का आपका शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता होगा, जिसमें कि तीस नंबर आपका शिक्षण कला है, और जो कि मैं आपको यूट्यूब पर डेली दस बजे क्लास लेकर आ रहा हूं, और पचास नंबर, तीस नंबर का शिक्षण कला है, और जो बाकी बीस नंबर है उसमें मिक्स है आपका, जिसमें कि आपको थोड़ा सा रीजनिंग भी रहेगा, थोड़ा जीके करंट अफेयर्स भी रहेगा, है ना, एनालिटिकल स्किल्स रहेगा, ये सब रहेगा। उसके बाद अगर आप देख लीजिएगा तो कोई भी, मतलब जरूरी नहीं है कि यहाँ पर आपका जो है सिर्फ और सिर्फ आप बिहार के ही हो, पूरे भारत में से कोई भी अप्लाई कर सकता है, ओके। और लेकिन ये सारी जो डिग्री है वो आपका कंप्लीट होना है, ये यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि आपका वो डिग्री कंप्लीट हो, अपियरिंग नहीं चलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख लीजिए कि जो आपका माध्यमिक स्टेट 2024 में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति या अन्य पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांग के अभ्यर्थी को जो भी यहाँ पर अर्हता है उसमें पांच परसेंट की आपको छूट रहेगी। उम्र सीमा की बात कर लेते हैं तो अभ्यर्थियों को एक अगस्त 2024 को न्यूनतम आयु सीमा 21 वर्ष आपकी होनी चाहिए, ठीक है। अधिकतम देखिएगा तो जनरल मेल के लिए सैंतीस वर्ष, जनरल फीमेल के लिए 40 वर्ष, पिछड़ा पुरुष महिला 40 वर्ष, अति पिछड़ा पुरुष महिला 40 वर्ष, अनुसूचित जाति पुरुष महिला 42 वर्ष, अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला 42 वर्ष, ठीक है। तो ये आपका हो गया। एक और है कि सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प संख्या नौ सौ बासठ दिनांक 22 जनवरी 2021 में किए गए प्रावधान के अनुसार दिव्यांग अभ्यर्थियों को अधिकतम उम्र सीमा में 10 वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और भी कुछ अलग-अलग कॉम्बिनेशन है जिसमें कि डिपेंड ऑन द सिचुएशन छूट है। उत्तीर्णांक की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका जो सामान्य वर्ग है उसमें आपको 50% आपका स्कोरिंग मार्क्स होना चाहिए, मतलब आपका जो मिनिमम क्वालिफि मतलब क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्वालिफाई खाली करना है तो 50% चाहिए जनरल को, पिछड़े वर्ग को 45.5% चाहिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को 42.5% चाहिए, अनुसूचित जाति जनजाति को 40%, दिव्यांग को 40%, महिला को 40%। ये आपका पासिंग मार्क्स है। प्रमाण पत्र आपका जो है निर्गत किया जाएगा और ये लाइफ टाइम वैलिड रहेगा, ओके। उसके बाद आपका जो फीस है, अगर आप देखते हैं सामान्य वर्ग या आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो पेपर वन और पेपर टू दोनों में से कोई एक भर रहे हैं तो 960, दोनों मिला के भर रहे हैं तो 1440। अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांग से हैं तो पेपर वन या पेपर टू दोनों में से कोई एक भर रहे हैं तो 760 और दोनों भर रहे हैं तो 1140।
अगर मल्टीपल डेज में परीक्षा होती है तो नॉर्मलाइजेशन होगा, ऐसा भी यहाँ पर आपको कहा गया है। उसके साथ आपको थोड़ा सा और डिटेल में आपको बता देता हूँ, परीक्षा से संबंधित जो फॉर्म भरने से संबंधित है, परीक्षा ऑनलाइन होगी सीबीटी मोड में, है ना, ढाई घंटे की परीक्षा होगी। और जो परीक्षा होगी उसके लिए आवेदन आप आज से भर सकते हैं 14 दिसंबर 2023 के अपराह्न साढ़े चार बजे से। आज साढ़े चार बजे से आप अप्लाई कर सकते हैं। 2 जनवरी 2024 तक आपका फॉर्म स्वीकार किया जाएगा। ठीक है, एग्जाम के लिए बताया गया था कि 1 से 20 मार्च के बीच में आपका एग्जाम होने वाला है। परीक्षा आवेदन भरने की विधि जो है, आपको इस बार की जो वेबसाइट है वो है B S E B state दो हजार चौबीस डॉट कॉम। ठीक है, उस पर अभी चीजें अपलोड हो रही होंगी, आप बाद में चेक करेंगे तो आपको ये ओपन भी हो जाएगा। तो वेबसाइट क्या है देख लीजिए, B S E B state दो हजार चौबीस, ठीक है, डॉट कॉम। तो ये आपका वेबसाइट है और ये वेबसाइट अभी नहीं ओपन हो रही है, ये ओपन हो जाएगी और इसी पे आपका फॉर्म फिलअप भी होगा और बाकी डिटेल भी आएगी। बाकी आपकी तैयारी के लिए भी अभी मैं बता दूंगा आप कैसे तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए इस पर आप जाएंगे, अपना ईमेल आईडी से लॉगिन करेंगे, सारा प्रोसेस वो मैं आपको बता दूंगा एक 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 प्रोसेस करके कि आप फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं। और आपका जो पूरा यहाँ पर है इसके लिए मैं बढ़िया से बता दूंगा कि पूरा स्टेप बाय स्टेप जो फॉर्म फिलअप करना है। ठीक है, तो आप फॉर्म फिलअप करेंगे और हड़बड़ाएंगे नहीं, एकदम डेट तक फॉर्म फिलअप करेंगे अच्छे से। मेन रहा अब यहाँ पर कि अब आपको यहाँ पर तैयारी कैसे करनी है। ठीक है, तैयारी के लिए मैं आपको यहाँ पर आपको क्लियर बता देता हूं, आप में से जो भी लोग तैयारी करना चाहते हैं, आप सभी लोगों के लिए हम लोगों ने ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा कि यूट्यूब पर क्लासेस शुरू कर दी है। अगर आप देखिएगा Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर आपको लगातार क्लासेस शुरू हो गई है, राइट, और उसमें आप लोग लगातार देख सकते हैं। अब मेरी खुद की आपको, मैं आपको शिक्षण कला पढ़ाता हूं, डेली 10 बजे पढ़ाता हूं, आप लोग उसमें जुड़िए। और उसके साथ साथ आपको जो आप लाइव में जाके देख सकते हैं, जो भी हमारी क्लासेस है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। ठीक है, तो उसके साथ साथ आपको यहाँ पर देखिए स्टेट के लिए यहाँ पर लगातार आपको Bihar state, Bihar state, Bihar state के साइंस, गणित, है ना, हिंदी, उसके साथ आपका इंग्लिश, शिक्षण कला, ये सब आपका चल रहा है, एसएसटी, तो ये सब आपका चल रहा है bihar STET के लिए यूट्यूब पर। और अगर आप डेडिकेटेड, क्योंकि आपके पास अब यहाँ पर एक इतना समय है कि आपको बहुत अच्छे से आपको तैयारी करना है, अगर आप डेडिकेटेड बैच में पढ़ना चाहते हैं तो स्टेट 9 10 के लिए ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, bihar STET 9 10 के लिए हम लोगों ने 5 डेडिकेटेड बैच निकाल दिया है, जिसमें कि स्टेट इंग्लिश 9 10 निकाला है, स्टेट हिंदी 9 10 निकाला है, स्टेट मैथ 9 10 निकाला है और स्टेट साइंस 9 10 निकाला है। और ये आपका कंप्लीट बैच है जिसमें आपको कंप्लीट तैयारी करवाई जाएगी आपके पूरे एग्जाम की। और इसमें आपका मेन पेपर और साथ में इसको आपको एड ऑन किया जाएगा, जो 50 अंक का जो आपका सेपरेट पेपर है शिक्षण कला और अंधदक्षता, वो भी ऐड किया जाएगा। इसके बाद अगर आपको और किसी विषय में आपको फिलअप मतलब आपको जो है बैचेज चाहिए, डेडिकेटेड बैचेज चाहिए पीडब्ल्यू के ऐप पर, तो आपको नीचे एक फॉर्म दिया गया है, ठीक है, चैट में भी और कमेंट में भी, कमेंट में पिन है और डिस्क्रिप्शन में भी है।
आप बता दीजिए कि अदर नाइन टेन या इलेवन ट्वेल्व के लिए आपको कौन सी बैचेज चाहिए। अगर आप उसमें फॉर्म फिलअप करते हैं उसके बेसिस पर हम लोग आपको आगे भी बैचेस दे देंगे, क्योंकि अभी हमने पांच बैचेस निकाले हैं स्टेट के, बाकी बैचेस हम निकालेंगे, लेकिन आप फॉर्म फिलअप कर देंगे तो हमें भी सहूलियत होगी कि आपको किसकी जरूरत ज्यादा है, किस सब्जेक्ट की जरूरत ज्यादा है। तो कौन कौन से सब्जेक्ट में है वो मैंने आपको बता ही दिया। नाइन टेन में एक बार मैं फिर फिर रिकॉल कर देता हूं, और इलेवन ट्वेल्व में भी सामान्य विषय हिंदी, उर्दू, बांग्ला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा और संगीत, ललित कला, नृत्य, इतने में आपको नाइन टेन में है। और इलेवन ट्वेल्व में अगर हम बात करते हैं तो इलेवन ट्वेल्व में जो सब्जेक्ट में आया है यहाँ पर इस बार हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी, संस्कृत, बांग्ला, मैथिली, मगही, अरबी, फारसी, भोजपुरी, पाली, प्राकृत, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, जंतु विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, वाणिज्य, कंप्यूटर साइंस, कृषि और संगीत। तो ये आपका इलेवन ट्वेल्व के लिए आया है। ठीक है दोस्तों, तो और भी अगर आपको कोई भी डाउट बचा है, हो सकता है कोई डाउट हो, कोई बड़ी बात नहीं है, तो आप लोग यहाँ पर जो है ध्यान दीजिएगा और बहुत अच्छे से आप लोग इसकी तैयारी करिएगा। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी आप लोग जुड़ते रहिए। जैसा मैंने कहा ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम पर डाल रहा हूं, at the rate C D P by Deepak sir, ये टेलीग्राम ग्रुप का आईडी है, उसमें आप जुड़ जाइएगा, ये पीडीएफ ले लीजिएगा। Thank you very much. बाकी अपडेट के लिए भी आप जुड़े रहिएगा। बाय बाय, जय हिंद।